नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel learn to earn by A K R. So friends, today would be discussing about HDFC Bank, Raymond and railway stocks के बारे में। जहां पर HDFC Bank में आज अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है, पिटाई हो रही है शेयर की। तो किस कारण से गिरावट, गिरावट हो रही है, ब्रोकरेज का क्या टारगेट निकल कर आ रहा है, Raymond में क्या इंपॉर्टेंट अपडेट है, railway stocks में क्यों तेजी बन रही है, इन सभी चीजों को आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद द फर्स्ट कंपनी, जो कि आपका HDFC Bank 1649 के प्राइस में ये ट्रेड करिए, 4.52% यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रहा है। 1700, 1700 बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, वो टूट चुका है। अब बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 1600, बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, तो उस रेंज में आ रही है, इसलिए आपको बहुत ही ध्यान से ट्रेड करना है। मार्केट का ये दिग्गज स्टॉक है एंड ये कभी भी अच्छा खासा रिवर्सल आ सकता है। प्लस एक और इंपॉर्टेंट यहाँ पर अपडेट चल रहा है, 6.5 बिलियन डॉलर्स का एमएससीआई से देख सकते हैं फंड इनफ्लो का बात चल रही है, तो ये भी एक पॉजिटिव ट्रिगर रहेगा। ये सभी चीजों को आपको ध्यान में रख करके HDFC Bank में ट्रेड करना है। अब है इंपॉर्टेंट अपडेट जिस कारण से शेयर में अच्छी खासी पिटाई, उसको जरा चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड, कंपनी ने अनाउंस किया अपना नंबर। डाउट के पीछे मेन रीजन क्या है, वो है कंपनी का मिला जुला सा प्रदर्शन। अगर ईयरली बेसिस में चेक कीजिएगा फ्रेंड, जून 2022 को कंपेयर किया जाएगा जून 2024 से, तो फ्रेंड रिजल्ट अच्छा आपको लगेगा। बिकॉज देखिए एडवांसेस जो रहता है 16,300 से बढ़ करके 24,870 हो गया, 52% का जंप है। सिमिलरली एडवांस अंडर मैनेजमेंट देखिए 17,053 से बढ़ करके 25,750 हो गया, यहाँ भी देख सकते हैं 51% का जंप है। एवरेज में भी देखिए 16 से बढ़ करके 25,325 हो गया, यहाँ भी 54% का जंप है। डिपॉजिट में 19,000 से बढ़कर के देख सकते हैं 23,790 हो गया, 24.4% का जंप है। तो ईयरली बेसिस में फ्रेंड देख सकते हैं अच्छा खासा प्रदर्शन है। डिपॉजिट में भी देखिए 18,000 से बढ़कर के 22,830 है, 25% का जंप है। तो फ्रेंड ईयरली बेसिस में रिजल्ट, अ, जो नंबर जो है वो शानदार है, लेकिन क्वार्टरली बेसिस में थोड़ा मिला जुला सा प्रदर्शन हो गया। मार्च से कंपेयर कीजिए, मार्च को जून से कंपेयर कीजिए 2024 को, तो यहाँ पे देखिए एडवांसेस में 0.8% का गिरावट है। अ, एडवांस अंडर मैनेजमेंट में 25,758 से गिर करके 25,750, यहाँ भी नेगेटिव साइड में है। एंड प्लस डिपॉजिट में भी 23,790 से गिर करके 23,790, ये भी नेगेटिव साइड में। सो फ्रेंड रिजल्ट जो है, जो नंबर जो है वो मिला जुला सा नंबर है, अ, लेकिन अभी इतनी गिरावट हो चुकी है, बिल्कुल सपोर्ट के पास ही पहुंच रहा है, इसलिए ध्यान से ट्रेड कीजिएगा। अब है इन शॉर्ट अगर चेक करेंगे तो इन शॉर्ट चेक करेंगे तो देख सकते हैं HDFC Bank जो रहता है आज डाउन है 4% after lacklustre business update, reduction in loan and flat deposit trigger stock decline. तो ये दो कारणों के कारण HDFC Bank में आज गिरावट देखने को मिल रहा है। जेफरीज ने डिस्क्राइब किया है flat deposit growth as slightly disappointing and ये कंट्रीब्यूट कर रहा है तो to the negative sentiment around the bank stock. अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड, नोमुरा का क्या टारगेट निकल कर आ रहा है, तो नोमुरा का जो है वो टेक है, देख सकते हैं बताया है, उनका कहना है उन्होंने न्यूट्रल रखा है, maintain a neutral target while suggesting a target price of 1660। तो उनके टारगेट प्राइस से अभी ये नीचे ट्रेड कर रही है। तो फ्रेंड ये था important update regarding HDFC Bank। अब मूव करते हैं टुवर्ड्स द नेक्स्ट कंपनी जो कि आपका Raymond, 3198 का प्राइस है, 8.80% यहाँ पर उछाल के साथ अभी ये ट्रेड कर रहा है। तो फ्रेंड बहुत ही अच्छा मोमेंटम है आज के दिन में स्टॉक में। यहाँ पर न्यूज पॉजिटिव साइड में है, Raymond की तरफ से अपडेट आ रहा है कि Raymond ने अनाउंस किया vertical demerger of its real estate business. तो फ्रेंड Raymond में ऑलरेडी डिमर्जर का प्रोसेस चल रहा था, अब फिर से एक डिमर्जर यहाँ पर हो रहा है। Raymond लिमिटेड ने अनाउंस किया vertical demerger of its real estate business into its wholly owned subsidiary Raymond Realty Limited. तो एक और कंपनी बन जाएगी Raymond रियल्टी लिमिटेड, डिमर्जर अलग हो जाएगी। Upon completion of this demerger Raymond Limited and Raymond Realty Limited operate करेगी, सेपरेट लिस्टेड कंपनीज हो जाएगी within the Raymond group post all statutory approval. अब इसमें, अ, शेयर, शेयर होल्डर्स को क्या मिलेगा? तो friend the new entity will seek automatic listing on stock exchange and according to scheme of arrangement each Raymond share holder will get one share of, देख सकते हैं आरआरएल यानी Raymond रियल्टी लिमिटेड का उनको शेयर मिलेगा for every one share held for Raymond Limited. अगर आपके पास Raymond का एक शेयर है उसके बदले में आपको Raymond रियल्टी का एक और शेयर मिलेगा। ये कंपनी लिस्टिंग के लिए स्टॉक एक्सचेंज में जाएगी। इसके पीछे उन्होंने रीजन क्या दिया है देख सकते हैं, उनका कहना है कि सबसे पहला चीज डिमर्जर होगा तो वैल्यू क्रिएशन होगा, फिर enhance share holder value, and यहाँ पर डिमर्जर के बाद जो रहता है वन इस टू वन का रेशियो में आपको देख सकते हैं एक शेयर, अगर आप Raymond का एक शेयर होल्ड करें तो Raymond रियल्टी का भी आपको एक शेयर मिलेगा। कंपनी जो रहता है थ्री थ्री वर्टिकल्स में देख सकते हैं, थ्री वेक्टर्स होगा। यहाँ पर एक लाइफस्टाइल बिजनेस अलग हो रहा है, सेपरेट हो रहा है, उस रिलेटेड वीडियो ऑलरेडी बना हुआ है। अब नया अपडेट आया है, रियल एस्टेट भी डिमर्ज हो जाएगा। एंड तीसरा देख सकते हैं इंजीनियरिंग बिजनेस रहेगा। तो Raymond तीन हिस्सों में डिवाइड होगी, जरा उसको चेक कर लेते हैं कैसा रहेगा। तो फ्रेंड ऐसा रहेगा। अभी इससे पहले अपडेट आया था कि Raymond कंज्यूमर लिमिटेड का एक, आ, कंपनी रहेगी, देख सकते हैं वो लिस्टिंग के लिए जाएगी। अभी इसमें डिमर्जर का प्रोसेस ऑलरेडी चल रहा है एंड इसका रिकॉर्ड डेट का भी अनाउंसमेंट कंपनी ने कर दिया, तो इसको आप चेक कर सकते हैं कितना शेयर मिलेगा, रिकॉर्ड डेट क्या है। अभी लेटेस्ट जो अपडेट आ रहा है कि Raymond रियल्टी जो है ये भी अलग हो जाएगी। तो फ्रेंड एक कंपनी हो जाएगा Raymond रियल्टी जो लिस्टिंग के लिए जाएगी, यहाँ पर एक के बदले में एक शेयर आपको मिलेगा। Raymond कंज्यूमर लिमिटेड, इससे रिलेटेड वीडियो बना हुआ उसको चेक कर सकते हैं। एंड तीसरी कंपनी हो जाएगी Raymond इंजीनियरिंग। तो जो भी Raymond के शेयर होल्ड कर रहे हैं उनके पास तीन तरह का स्टॉक रहेगा। तो ये है अबाउट डीमर्जर, जिस कारण से शेयर में अच्छी खासी आज तेजी देखने को मिल रही है। अब मूव करते हैं टुवर्ड्स railway stocks, जहां पर देख सकते हैं आज तूफानी तेजी है फ्रेंड, बहुत जबरदस्त तेजी देखने को मिल रही है। सभी में देख सकते हैं बीएमएल में 16% का, कंटेनर कॉर्पोरेशन में 2.28%, IRCON में 3.84%, आईआरसीटीसी में 1.52, आईआरएफसी में 3%, रेल विकास निगम में 8% का, railtel में 2.36%, राइट्स में 1.24%, टेक्समैको रेल में 2.65, टीटागढ़ में 2.55%, यानी कि railway stocks में जबरदस्त तेजी है। उसके पीछे रीजन क्या है फ्रेंड, सेक्टर अब दूसरा सेक्टर परफॉर्म करना स्टार्ट कर रहा है, सबसे पहला रीजन। एंड दूसरा फ्रेंड इनका ऑर्डर बुक जो रहता है एंड प्लस इनको कंटिन्यूस ऑर्डर मिल रहा है। अभी देखिए IRCON की तरफ से इंपॉर्टेंट अपडेट फोर्थ जुलाई को आया है दैट इन्हें देखिए ऑर्डर मिला है। ऑर्डर जो है वो देख सकते हैं वो मिला है आपको name of the entity awarding order rail Vikas Nigam RVNL की तरफ से ऑर्डर मिला है, जहां पर इनको डिजाइन करना है, सप्लाई करना है, इंस्टॉल करना है, टेस्टिंग करना है, कमीशनिंग करना है और ब्रॉड बेस्ड Gauge ballastless track, supply of blast ballast and installation of track देख सकते हैं। ये फ्रेंड ये कहाँ करना है देख सकते हैं, with new BG line between Rishikesh and Karnprayag in the state of Uttarakhand. यहाँ पर है डोमेस्टिक यानी इंडिया में ऑर्डर है। एंड यहाँ पर कब तक कंप्लीट करना है तो 42 मंथ्स में। साइज देख सकते हैं ह्यूज है, 750 करोड़ 82 lakhs 79,068 and 8 पैसा एंड पैसा 8 ओनली। तो फ्रेंड ये अपडेट आ रहा है, अ, यहाँ पर IRCON को लेकर के एंड RVNL साथ में है। एंड प्लस एक और है यहाँ पर अपडेट railtel को लेकर के, 4 जुलाई को ही अपडेट आया, जहाँ पर फिर से देखिए ऑर्डर इनको भी मिला है। नेम ऑफ द एंटिटी जहाँ से इनको ऑर्डर मिला वो है वेबल टेक्नोलॉजीज, जहाँ पर काम करना है upgradation and enhancement of is existing IT and non IT DC infrastructure को करना है। ये ऑर्डर जो है वो डोमेस्टिक है, देख सकते हैं, यानी इंडिया का ऑर्डर है। And time period by which is to be executed है 25 सितंबर 2024 तक इन्हें एग्जीक्यूट करना है। साइज है देख सकते हैं अच्छा खासा 23 करोड़ 96 लाख 16,993 का यहाँ पर ऑर्डर है। तो फ्रेंड कंटिन्यूअस ऑर्डर आना प्लस सेक्टर रोटेशन में यहाँ पर अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। एंड railway stocks काफी अभी इसमें 2000 तेजी बची हुई है, बजट भी एक नजदीक आ रहा था, इन सभी कारणों से यहाँ पर अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही है railway stocks में। तो फ्रेंड ये था complete update regarding, uh, railway stocks, HDFC Bank and Raymond. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.